Hello friends, welcome to Mansi's kitchen. आज मैं बनाऊंगी eggless orange cupcake. ये खाने में बहुत टेस्टी होते हैं और बनाने में बहुत आसान है। इनको बनाने के लिए आपको थोड़ा सा मेज़रमेंट का ध्यान रखना है तो आपके cup cakes perfect बनेंगे। आज मैं इनको paneer की स्टफिंग के साथ बनाऊंगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक ज़रूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। चैनल को सब्सक्राइब करने का कोई कॉस्ट नहीं जाता है, इससे मेरे जो भी फ्यूचर में अपडेट्स होंगे वो आपको मिलते रहेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं eggless orange cupcake बनाना। सबसे पहले एक बड़े बाउल में मैं वन फोर्थ cup oil ले रही हूँ। मैंने यहाँ oil का यूज़ किया है, आप चाहें तो यहाँ मेल्टेड बटर भी ले सकते हैं, लेकिन बटर आपका रूम टेम्परेचर पे होना चाहिए। अब इसमें मैं आधा कप पिसी हुई चीनी ले रही हूँ। मैं एक cup maida लूँगी, उसमें मैंने आधा कप चीनी ली है। चीनी की क्वांटिटी आप अपने अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अब इसको हम मिक्स कर लेंगे। चीनी हमारी मिक्स हो गई है। अब इसमें मैं orange zest ऐड कर रही हूँ। ये मैंने एक संतरे का लिया है, इससे फ्लेवर बहुत अच्छा आता है, ये ज़रूर ऐड करें। और फिर से इसको हम मिक्स कर लेंगे। इसको बहुत सॉफ्ट हैंड से आपको मिक्स करना है और एक ही डायरेक्शन में मिक्स करना है। अब इसमें मैं orange juice ऐड कर रही हूँ। ये जूस भी मैंने एक orange का ही लिया है। ये लगभग वन फोर्थ cup जूस है। अच्छे से मिक्स करेंगे इसको। अब इसमें मैं one tablespoon milk powder add करूँगी। मैंने यहाँ milk powder का यूज़ किया है, आप चाहें तो यहाँ one fourth cup condense milk भी ले सकते हैं। ये अच्छे से मिक्स हो गया है। थोड़ा सा ग्रेट करा हुआ paneer इसमें ऐड कर दीजिए। paneer की क्वांटिटी आप थोड़ी सी कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अगर आपको ज़्यादा paneer पसंद है तो आप थोड़ा ज़्यादा ऐड कर लीजिए। paneer से इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। अब मैं इसमें half tea spoon baking powder और half tea spoon baking soda का ऐड कर रही हूँ। इसको सेम डायरेक्शन में हम मिक्स करेंगे। आप देख सकते हैं baking powder और baking soda को ऐड करने के बाद मिक्सचर कितना फ्रॉथी और फोमी हो गया है।
बस अभी अच्छे से मिक्स हो गए हैं। अब फाइनली हम इसमें maida को ऐड करेंगे। एक cup maida मैंने ली है, इसे मैं दो बार ऐड करूँगी। एक साथ सारी maida को ऐड ना करें, नहीं तो मिक्सचर में लम्स आ जाएँगे। अब मैं यहाँ हैंड विस्क यूज़ कर रही हूँ। मिक्सचर हमारा थिक हो गया है। अब इसमें मैं soda water ऐड करूँगी। Soda water आपको उतना ही ऐड करना है जिससे हमारा batter ज़्यादा पतला ना हो। Soda water से cup cakes में बहुत सॉफ्टनेस आएगी। अगर आपके पास soda water नहीं है तो आप थोड़ा सा मिल्क या थोड़ा सा पानी ऐड कर सकते हैं। अब इसको एक ही डायरेक्शन में मिक्स कर लेंगे। अब ये अच्छे तरीके से मिक्स हो गया है। आप देख सकते हैं इसकी कंसिस्टेंसी। हमें इसी तरीके की कंसिस्टेंसी रखनी है। यहाँ मैंने cup cakes मोल्ड लिए हैं जिन्हें मैंने पहले से ही oil से ग्रीस कर लिया है। अब अपने batter को हम इसमें डालेंगे। आपको ज़्यादा ऊपर तक फिल नहीं करना है क्योंकि ये अभी राइस भी करेंगे। Batter को ट्रांसफ़र कर लिया है। अब इसको इस तरीके से हम टैप करेंगे ताकि जो भी एयर बबल्स हैं वो ना रहें। अब माइक्रोवेव में इसको 180 डिग्री सेंटीग्रेड पर मैं 20 से 25 मिनट्स के लिए Bake करूँगी। Cup cakes Bake हो गए हैं। मैंने एग्जैक्ट 22 मिनट्स इनको Bake किया है। आप देख सकते हैं कितनी परफेक्टली ये Bake हुए हैं। ये देखिए कितने अच्छे से राइज हो गए हैं। अब इनको टूथपिक से हम चेक कर लेते हैं। टूथपिक क्लीन बाहर आई है, ये परफेक्टली Bake हुए हैं। इन्हें ठंडा होने देते हैं। हमारे cup cakes ठंडे हो गए हैं। अब इन्हें demould करते हैं। देखिए इस तरीके से, वाओ कितने परफेक्टली ये Bake हुए हैं। सिलिकॉन moulds में Bake करने से एक हमें यही बेनिफिट होता है कि हम बहुत आसानी से इनको demould कर पाते हैं। आप देखिए कितनी ब्यूटीफुली हमारे cup cakes Bake हुए हैं। यहाँ मैंने orange crush प्रिपेयर किया है। मैंने सिंपली orange को मिक्सी में पीस लिया है, जो सीड्स थे वो निकाल दिए हैं। थोड़े से sugar के साथ और थोड़े से पानी के साथ मैंने इसको गैस पे पका लिया है और ठंडा कर लिया है। इसके साथ मैं इसको Garnish करूँगी। Orange cupcakes और orange crush का फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। थोड़ा सा grated paneer इसके ऊपर रखेंगे। इसको और सुंदर बनाने के लिए मैं एक एक फ्रेश Mint leaf इसके ऊपर लगा दूंगी।
और फाइनल फिनिशिंग हम एक अनार के दाने के साथ करेंगे। आप देख सकते हैं ये कितने सुंदर लग रहे हैं। Eggless orange cupcake तैयार हैं, जिसको हमने paneer की स्टफिंग के साथ और orange crush के साथ सर्व किया है। आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। आप अपने घर पे इसे ज़रूर ट्राई करें और अपने एक्सपीरियंस मेरे साथ शेयर करें। किसी भी party के लिए ये एक बहुत अच्छा ऑप्शन है। आप अपने घर पे बनाएं और सबको खिलाएं। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you so much for watching. See you in my next video. Bye bye.